उत्तल लेंज से परतिविम का निर्माण इसमें मैं आपको दो कंडिशन बता देता हूँ डाइगराम बनाने के लिए जिससे हमें के आंसर पता चलेंगे कि वस्तु का परतिविम कहां बनेगा कैसा बनेगा ठीक है फर्स्ट है अपना जब वस्तु अनन्द पर हो जब लेंज बना लिया उत्तल लेंज यह है जो किनारों से पतला है और बीच में से मोटा है उसके बाद में हमने एक अक्स से होते हुई सीधी रेखा खेची अब अनन्द पर जब वस्तु इस्तित होती है तो डाइगराम में वस्तु नहीं दर्साते हैं और अनन्द से आने वाल अने वाल प्रकास के दिने मुख्यक्स के समानतर होती है यह मुख्यक्स के समानतर हो गई हमने यहां पर इसको इसको f1 फोकस है इसको f2 यह हो गया f2 और यह हो गया 2f2 f1 का जस्ट डबल 2f होता है 2f1 होता है फोकस दूर यह यहां से यहां तक की जब परकास की किरने मुख्य अक्स के समानतर आती है तो यह नियम है लेंस का जब भी परकास की किरने मुख्य अक्स के समानतर आती है तो अपवर्तन के फश्चात focus बिंदू से गुजरती है तो हम इन सब को focus बिंदू से गुजर देंगे आगे की तरफ अब इस डाइग्राम से हमें आंसर मिलेंगे कहां यानि प्रतिविम कहां बना तो आप देख सकते हो F पर कौन सा F है ये F2 प्रतिविम F2 पर बना कैसा बना ये चीज इस से पता चलेगी देखिए उत्तर लेंज यानि उत्तर लेंज उसे उल्टा और जैसा पहले बताया जा चुका है कि उल्टे के साथ में हमेशा क्या आता है वास्त्विक प्रतिविम आखार इसका आखार की बात करें तो एक देखो पॉइंटेड सारी रेखाए एक दूसरे को एक पॉइंट पर काट रहे है ठीक है और हमेशा ध्यान रहे जब वस्तु ल लेंग से जितनी ज्यादा दूरी पर होगी उसका प्रतिविम उतना ही छोटा होगा वस्तु अनंत पर है यानि बहुत दूर है तो प्रतिविम बहुत छोटा बिंदू के समान वस्तु का जो प्रतिविम बना बिंदुवत बॉल दो बिंदुवत या बहुत छोटा हमेंसा इसको ऐसे ध्यान रखो जैसे जैसे वस्तु लेंज के पास आएगी वैसे वैसे ये परतिविम बड़ा होता जाएगा जब एप पर वस्तु आ जाएगी तो परतिविम बराबर हो जाएगा और एक चीज इसमें यह है कि परतिविम जैसे यहाँ पर एप टूपे बन रहे है तो वस्तु जब अनन्द पर है तो एप टूपे बन रहे है यानि लेंज के पास जब वस्तु सबसे ज़्यादा दूरी हो लेंस से प्रतिविम उतना ही पास बनता है जैसे से वस्तु इस तरफ आएगी वैसे यह प्रतिविम आगे भागेंगा यानि एप f2 पर है तो फिर जाएगा f और f2 के बीच में फिर जाएगा 2 f2 पर फिर जाएगा 2 f2 से दूर वस्तू इदर आती जाएगी यह दूर जाता जाएगा तो हर condition में इसे ध्यान रखना चाहिए जैसे अब second condition है जब वस्तू 2 f से परे यानि दूर इस्टितो तो हमने अक्स बना दिया लेंस बना दिया यह focus बिंदू हो गया f1 इसका जस्ट डबल 2 f1 यह हो गया का f2 यह हो गया 2 f2 क्यूशन में लिखावा है जब वस्तू 2 f से परे यानि यह 2 f है इससे परे यानि यहां पर हमने एक वस्तू बना दी जिसके सर इस एरो को शो करेंगे बस तूकर एरो से शो करते हैं यह सर की टोपी है इसकी चीक है और हमेशे ध्यान रखना है हर डाइग्राम में हर कंडिशन में हमें इसके सर से दो किरने चलाने है फर्स्ट किरन ये चली जो मुख्य अक्स के समानतर होगी हमेशा ये मुख्य अक्स है इसके समानतर ये किरन और नियम ये ही है जब मुख्य अक्स के समानतर किरने लेंस पर आप्तित होती है हैं तो अफ वरतन के फशब कहा से गुजरती है फोकस से तो इसको आप focus से गुजार दो यह focus बिंदू से गुज़ाइंगी ठीक है यह यह प्रकासथ यह लेंस प्रकास एक होसे घजाने हमें से उसे गुजार्ने नहीं करणा को सबये जिन जाएगी तो इसको यहां का्टेगई इसके से जब खैचेंगे तो डियाग्राम से बनेगा यहां पर यह कैट्री ए यह वसत कुछत नहींrons तो यहां जब अनन्द पे थी वस्तू तो focus बिंडू पे परतिबीम बन रहा था जब अनन्द से थोड़ा आगे आया तो परतिबीम देखो focus से थोड़ा आगे सरग गया यानि कि app 2 और 2 app 2 के बीच में अब वस्तू next condition में यहां आएगी तो यह ओर आगे सरग जाएगा इसमें answer आजएगा आपको कहां तो कहां बन रहा है app 2 और तो app 2 के बीच कैसा कैसा बन रहा है कि कैसा के तो answer इसमें ही है उत्तर lens है तो उत्तर lens के साथ में उल्टा ही आता है उससे उल्टा और हमेशा वास्तिक आता है इसके साथ में एक कंडिशन को छोड़ कर आकार आकार इसका आकार देख सकते हो अभी बिंदुवत नहीं है थोड़ा सा बड़ा हो गया वस्तु से लेकिन सोरी वस्तु से थोड़ा बड़ा नहीं पहले की कंडिशन से थोड़ा बड़ा हो गया पाल गुपकर प्राप्ट